आझे आप लोगों के लिए लाइं हो मिसन पाव की रेसिपी निसर पाव महारास्ट्रों डिष है वो spicy spicy बनती है चलिए आध्य आध्यां को सिखाते हैं मिसल पाव कैसे बनाते मिसल बनाने के लिए अमीस Dry पर के लुए यह आपकी साइस के आप मटर रात को भीगो दीजिए और अगर आप घर पे नहीं भीगोते हैं तो मार्केट में भीगिवी मटर भी आती है वो आप मार्केट से खरी सकते हैं यह मटर है अब हमें इनको मिक्स करके बॉल करने चाड़ाना है यह कुकर अपने लिया है कि कुकर में आप मट आच निरे उट में थोड़ा सा सोड़ा पाउडर एड करदीजि आज इतना सा इतना सा सोडा पॉडर सबें पार तोड़ा पाउडर डालने के बाद इसमें हम पानी डालेंगे तीन ग्लास पानी मैंने इसमें डाला है तीन ग्लास पानी डालें कूकर को बंद करिए और इसमें आठ से नौ सीटी लगानी है जब तक इसमें आठ से नौ सीटी आती है तक तक हमको प्याज और टमाटर छोटे-चोटे बारिक-बारिक काट के रखने हैं के यह ली नहीं हमने मॉटर और अलू वाल कि osition है यह मात्र में सेप्रेट UP कर ली है इसा अब कोड़ में तोर अधा treated कर लिये हैं मार्केट में अलग-अलग ब्राइंड के अलग-अलग आते हैं तो आपको जो भी मिले वह आप मिसल मसाना ले लीजिए दो से तीन टी स्पून है साथ में हमें नमक लाल मिर्ची और हल्दी पाउडर चीह जो आपके किचिन में बहुत एजिली अवरेबल होगा यह हमने कडाई रख दी है इसमें हमें तेल आड़ करना है तेल इसमें अच्छी कॉंटिटी में लीजिए इसमें आप दो से तीन टेबल स्पूल लीजिए क्योंकि तेल ही है जो मेंसल के ओपर तैर कराता है और जिससे उसला तलर बेचा आता है कि इतना तेल मैंने इसमें डाला है तेल को गरम होने दीजिए और गरम होने के आद हमें इसमें क्यास डालना है देखिए हमारा तेल गरम हो गया है क्यास को थोड़ा कम कर दीजिए और इसमें क्यास यास को हमें दो से तीन मिनट के लिए पकाना है तो कि दो सुतिन मेर्व की क्यार भी गुल जए हैं उसमें तमाटा डालें तमाटा को पेमें तमाटा को प्रेकर भूलना है स्साथ में यालू आप आपट कर दीजियों की आपने कोईल के वह है आलू कर से स्मेश कर दीजियों कि यह देखिए यह आलो को मैंने स्मेश कर दिये और यह पत्रा है इसमें हम अभी मसाला एड़ करेंगे इसमें आपका निसल मसाला आपका लाल मिर्च पाउडर इसमें आप कलर वाला नालमिच पाउडर यूज़ किजिए जिससे कलर आता हूँ नालमिच पाउडर के बार थोड़ा हल्दी पाउडर अब मैं इसमें भी एक चमश नमक डालने हैं क्योंकि मैंने मटर को बॉइल करते वी तो इसमें नमक डाला था जब तक यह मसाला पक रहा है तो आप प्लीज मेरा चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसे सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर करिए और आपके अगर कुछ सुझाओ है तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और अगर मुझे उसमें कुछ चैनलीस करने है या कुछ और आपको पूछना है तो प्लीज मुझे कमेंट कीजिए यह देखिए हमारा तेल श्यप्रेट हो गया है थोड़ा थोड़ा साथ तेल ठोड़ने लगा है मसाला मसाला पक गया है अब इसमें हम मटर एड करेंगे जमने बॉइल करके रखते हैं तो थोड़ा पानी और एड करेंगे है कि मिसल में ग्रेवी ही वैल्यू रखती है इतना पतलाम ने रखा है अब इसको हमें पास से साथ मिनट के लिए पखने के लिए छोड़ देना है यह देखें इसमें तेल ऊपर आ गया है और यह हमारा पग गया है अब मार्केट में आपको रडिमेट मिल जाएगा आप इसे लेदीजिये यह एकदम बारिक भी आता है थोड़ा मोटा भी आता है जैसा आप वैसे इतना लेंगे तो आपको सही रहेगा यह गरम-गरम नेमु आपको चाहिए तो इसमें एड़ कर लीजिए नहीं चाहिए रखिक है